हेलो दोस्तों कैसे हो सिड्नी मरीना बार खेल रहे हैं मेरा नाम नितिन काल रहा है किस नंबर लेवल वाले भाई है जी और गेस्ट बैंजी खेलेंगी हमारे साथ 10 नंबर लेवल वाली बैंजी तो यू आर ब्रेकिंग गुड लग लिखा आ गया इसका मंदब मैंने ब्रेक क किया तो एक भी बॉल नहीं गई भाई साथ चलो भेंजी दस नंबर वाली भेंजी गेस्ट भेंजी खेलेंगी ओ वाव इन्होंने शॉर्ट लगाया एक शॉर्ट में दो सॉलिड बॉल गई है भाई साथ वैरी गड लिखा गया यू और स्ट्राइप इसका मंदब मेरी बहुत ही खेच-खेच के शॉर्ट समार रही है गेस्ट भेंजी बहुत ही अच्छा केल रही है तीन सॉलिड बॉल जा चुकी है और ओध्या जी देखके पता चल रहा था कि आप गज़त करने वाली हैं तो जी नीचे लिखा कि It's your turn मेरी बारी आ गई है हम तो wise up slow mo खेलते हैं हमेशा और आज मैं आपको जो है एक बड़ी असी टेक्नीक भी बताने वाला हूँ जब भी डंडा कीची है सिर्फ दो लाइन पीछे कीची है मैंने blue color की stripe ball ले ली है डंडे की तरफ देखिए सर left hand side पर डंडे की तरफ देखिए डंडा जब भी खीची है दो लाइन पीछे खीची है ये दो लाइन पर ही रख दो जाए देखो कैसे smooth कीटी जाएगी और बहुत मज़ा आएगा ऐसे अगर आप खेलेंगे तो आप हर मैच जीतेंगे जितना slow खेलेंगे देखिए डंडे की तरफ देखिए डंडे की तरफ देखिए वाइस आप दो लाइन पीछे घीचना है डंडा पहले निशाना ताना और खटेक बाल गड़े के अंदर ग्रीन स्ट्राइब बॉल लिया वाइस आप आज जो हैं हम टेकनीक समझा रहे हैं और टेकनीक में ये है कि डंडा दो लाइन पीछे खीचना है अगर इस तरीके से आप खेलेंगे तो आप हमेशा जीतेंगे जैसे कि आप मेरी और भी वीडियो देखते हैं मेरे चैनल पे दो लाइन डंडा पीछे खीचा और रैड स्ट्राइब बॉल गड़े के अंदर अब ये वाला सीन देखेगा वाइस आप ये है परपल स्ट्राइब बॉल पर ध्यान दे रहा हूँ ये भी हो सकता है कि दूसरी बॉल से टकर खा ले लेकिन दो डंडा दो लाइन जो पीछे खीची है डंडे की उसका मैं बहुत भरपूर मजा लेता हूँ आप मेरी पिछली वीडियो भी देखिए सब में मैंने दो लाइन डंडा पीछे खीची है और इस ट्राइब बॉल की के अंदर अब कहां दिमाग लगा हैं अच्छा यह अब हम ब्राउन स्ट्राइब बॉल की तरफ दिमाग लगा रहे हैं अहां हां हां खटक दो डंडा पीच लाइन डंडा पीछे खीचा और बॉल गड़े के अंदर कितना भी बड़ा प्लेयर हो एक बार तो इस गेम में जरूर फस्ता वाइस अब देखो यह काले रंग की लास्ट बॉल लेनी है इसको लेने के बाद मैं जीच जाता लेकिन अब देखो कहां भेजूं कहां भेजूं कुछ समझ नहीं आ रहा है और उपर घड़ी चालू है और टिक-टिक-टिक-टिक-टिक बोलना शुरू करती है यह मार हवा में साली नहीं जा रही थी इसलिए मैंने ऐसी छोड़ दिया आप देखते हैं गैस्ट भेंजी दस नंबर वाली लेवल वाली भेंजी क्या करने वाली हैं चलो जी आच्छा जी यह वाल शोट चलो दिख लाइक कीजिए जादा से जाद अपने फ्रेंड सरकल में शेर कीजिए कॉमेंट कीजिए सब्सक्राइब कीजिए बाइब